हेलो दोस्तों, कैसे हो बाबू? जय हिंद, जय भारत। मैं नॉलेज सर आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आप देख सकते हैं दोस्त, स्क्रीन पे लिखा है लहना सिंह का परिचय अपने शब्दों में दे। और आप हिंदी पढ़ते हैं दोस्त, और हिंदी दिगंत भाग दो के प्रोज सेक्शन पढ़े हैं, प्रोज का मतलब तब गद्य, तो उसका जो दूसरा चैप्टर है उसने कहा था, और उसने कहा था एक कहानी है, और इस कहानी के बाबू दो ही क्वेश्चन है जो वीवीआई है, बार बार बाबू एग्जाम में पूछता है, जिसमें से पहला क्वेश्चन आता है कि उसने कहा था कहानी का सारांश लिखे, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन जो पूछता है कि उसने कहा था कहानी के आधार पे लहना सिंह का परिचय अपने शब्दों में दे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्त, तो आपसे रिक्वेस्ट है इस क्वेश्चन को जरूर लिख ले और याद कर ले अगर आपको फाइव मार्क्स चाहिए तो, ठीक है। तो शुरू करते हैं। लहना सिंह पहले कौन है याद करो, देखो यहाँ पे लिखा है लहना सिंह ब्रिटिश सेवा का एक सिख जमादार है, याद करना सिपाही है लेकिन किस पद पे है? जमादार के पद पे। उसका राइफल नंबर कितना है? सतहत्तर। पढ़े हुए एग्जाम आप अगर चैप्टर टू पढ़े तो पता होगा उसका जो सिख नंबर है, राइफल नंबर, वो सतहत्तर है। वह भारत के दूर विदेश यानी कि फ्रांस में, मैं हो गया फ्रांस में कर देना, फ्रांस में मेरे प्यारे छात्र इस मैं को में बना देना, फ्रांस में जर्मन सेना के विरुद्ध युद्ध करने के लिए भेजा गया है, ठीक है। वह एक कर्तव्यनिष्ठ सैनिक है, बहुत ही कर्तव्य का पालन करने वाला, कैरेक्टर प्रधान ये, चरित्र प्रधान यह कहानी है, ठीक है। अब करें अदम्य साहस, माने अदम्य साहस में साहस से भरा हुआ, ठीक है, शौर्य एवं निष्ठा से युक्त वह युद्ध के मोर्चे पर डटा हुआ है, यानी कि युद्ध के जो मैदान है उस मोर्चे पर जहां पर उसको पहरा मिला एकदम डटा हुआ है, ठीक है। विषम परिस्थितियों में भी कभी वह हतोत्साहित नहीं होता है, यानी चाहे कितनी भी संकट आ जाए कभी वह डिस्करेज नहीं होता है, यानी कभी ऐसा नहीं लगता है उसको कि यह लड़ाई युद्ध का मैदान है, मेरी प्राण जा सकती है, ऐसा भाग जाओ, ऐसा कभी उसके दिमाग में नहीं आता है। अपने प्राणों की परवाह किए बिना वह युद्ध भूमि के खंडकों में रात दिन पूर्ण तन्मयता के साथ कार्यरत रहता है। जहां पर उसकी ड्यूटी दे दे दी गई है पूर्ण रूप से, चाहे जो हो जाए खंडक से हिलता नहीं है। आप देखे होंगे, कहानी पढ़े होंगे, बोधा सिंह, हजारा सिंह का बेटा है दोस्त जो सूबेदार है, और वह तबीयत खराब है उसका, फिर भी अपना जैकेट कोट उसको पहना दे रहा है और खंदक खाई में ड्यूटी दे रहा है। एक आंख बोधा उस, उस पे है, बोधा पे है, और एक आंख खाई पे है, ताकि कोई जर्मन सिपाही ना घुस जाए, ठीक है। बहुत ही बाबू दर्दनाक ये कहानी, जरूर पढ़ना, ठीक है बाबू। अब करें यहाँ पे कई दिनों तक खंदक में बैठकर निगरानी करते हुए जब वह उब जाता है, देखिए वह कई दिन तक, यानी चार दिन तक बैठ रहा है, अंग अंग में तार घूम रहे हैं, यानी सब ऐठा रहा है, झिझिना रहा है। तो वह एक दिन अपने सूबेदार से कहता है कि यहाँ के इस कार्य ड्यूटी से उसका मन भर गया है, ऐसी निष्क्रियता से वह अपनी क्षमता का प्रदर्शन नहीं कर पा रहा है। वह कहता है, क्या कहता है, मुझे तो संगीन चढ़ाकर, कह रहा है कि काश चढ़कर मार्च का हुक्म मिल जाए, कोई मेरा अफसर होता और मुझे कोई हुक्म देता ना, फिर सात जर्मन को अकेला मारकर न लौटूं तो मुझे दरबार साहब के देहली पर मत्था टेकने नसीब ना हो। यानी सिख लोग का जहाँ पे पूजा करने जाते हैं दरबार साहब के पास, ठीक है, गुरु नानक जी के पास, वो क्या बोला है कि जहाँ एक बार कोई हमको ऑर्डर दे देना तब देखो मैं दौड़ा दौड़ा के कैसे जर्मन सिपाहियों को मारता हूँ। ये लहना सिंह बोले। इसके इन शब्दों में दृढ़ निश्चय एवं आत्मोत्सर्ग की भावना निहित है, यानी वो दृढ़ संकल्प वाले व्यक्ति हैं। और उनका ये देखिए आत्मोत्सर्ग भावना, उनकी भावना कैसी है। वह शत्रु से लोहा लेने के लिए इतना ही उत्कंठित है कि उसका कथन जो इन शब्दों में प्रकट होता है। और वो क्या कहते हैं, देखिए लहना सिंह क्या बोले, बिन घोर बिन फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही। अगर आप घोड़ा पालते हैं अगर एक दिन भी उसको दौड़ाते नहीं है तब पक्का हुआ घोड़ा रेस का घोड़ा नहीं हो सकता है। वैसे ही सिपाही, दिन भर सिपाही, ना कोई उसका एक्सरसाइज हो रहा है, ना गोली वोली चलाने के लिए या दौड़ वौड़ के लिए व्यायाम हो रहा है, ना प्रैक्टिस हो रहा है, तो सिपाही सिपाही नहीं रह जाएगा, यानी वह ठीक से नहीं लड़ पाएगा। शत्रु की हर चाल को विफल करने की अपूर्व क्षमता एवं दूरदर्शिता उसमें थी लहना सिंह में। उसकी जीवन का एक दूसरा पहलू भी है, वो सिर्फ सिपाही ही नहीं है, उसकी मानवीय संवेदना, वचनबद्धता तथा प्रेम। बचपन में जो बारह साल का है और अमृतसर के एक छोटे से शहर में जब वो जा रहा है तो वहाँ पे एक लड़की से मुलाकात हुई जो आठ साल की है, ठीक है। कालांतर में जब वो अपने पहले की बात याद कर रहा है, वह सेवा में सेवा में भर्ती हो गया। अब यहाँ पे सेवा नहीं दोस्त, सेना होना चाहिए, गलती से लिखा गया। वह सेना में भर्ती हो गया तथा संयोग बस उसे वह ज्ञात हुआ कि वह बालिका अब सूबेदार की पत्नी है। बहुत दिनों के बाद जब सूबेदार का चिट्ठी मिला है कि लहना जब लाम पर लौटेंगे लड़ाई पे तो थोड़ा मेरा घर होते हुए चलना। उसे भेंट होने पर सूबेदार की पत्नी ने अपने पति एवं फौज में भर्ती अपने एकमात्र पुत्र की रक्षा का वचन लहना सिंह से लिया। देखिएगा जब वहाँ पे लौट रहा है, लौम पे जाने के लिए अपने गांव से लौट रहा है तो सूबेदार के घर गया तो सूबेदार क्या बोलता है कि लहना सूबेदारनी तुमसे मिलना चाहती है। आज जब वह मिल रहा है सूबेदारनी से तो सूबेदारनी क्या कहती है, मुझे पहचाना? तो बिल्कुल वहाँ पे अचंभ रह जा रहा है कि कौन है आप। तो बोले वही लड़की जब तू बार बार पूछता है तेरी कुरमाई हो गई है, ठीक है। बहुत ही मज़ेदार दोस्त यह कहानी है। उसे भेंट होने पर क्या करा, बालिका वह अब सूबेदार की पत्नी है। उससे भेंट होने पर सूबेदार की पत्नी ने अपने पति एवं फौज में भर्ती अपने एकमात्र पुत्र की रक्षा का वचन लहना सिंह से लिया। लहना सिंह से अपने आंचल को फैला क्या बोल रही है कि मैं चाहती हूँ लहना कि लाम पे युद्ध पे मेरे पति भी जा रहे हैं और बेटा भी जा रहे हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम उनके प्राणों की रक्षा करना, जिसे लहना सिंह से लिया, जिसका पालन लहना सिंह ने अपने प्राणों की बाजी लगाकर किया। यह उसकी कर्तव्य परायणता एवं वचन का पालन करने का उत्कृष्ट उदाहरण है। अगर यह ऑब्जेक्टिव पूछ दे कि लहना सिंह कौन है तो इसमें क्या है, जमींदार है। उसका राइफल नंबर कितना है, सतहत्तर। और हजारा सिंह कौन है, सूबेदार है। बोधा सिंह कौन है, हजारा सिंह का बेटा है, चाहे सूबेदारनी का बेटा है, ठीक है। और पूछ दे बजीरा सिंह कौन है, इसका दोस्त है और वह पलटन का विदूषक है, ठीक है। और पूछ दे यह कहानी कैसी है, तो सबसे पहले बताना कि सर यह कर्तव्यनिष्ठ कहानी है, यानी चरित्र प्रधान, चरित्र प्रधान बता सकते हैं, कोई दिक्कत? अगर वीडियो समझ में आए दोस्त तो जरूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में भी इसको शेयर करें ताकि सारे बच्चे इसको पढ़े, फायदा उठाए। फाइव मार्क्स का है। Okay, thank you.